जय श्री गणेश दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल श्री गणेश ज्ञान में। दोस्तों, आज नौ दुर्गा का अंतिम नौवां दिन है। आज भगवती सिद्धिदात्री की उपासना की जाती है। जो भक्त भक्ति जो भक्त देवी सिद्धिदात्री की उपासना करते हैं, उनके लिए समस्त सिद्धियाँ बड़ी आसानी से प्राप्त हो जाती हैं। इन्हीं की कृपा से भगवान शिव को भी ये सारी सिद्धि सिद्धियाँ प्राप्त हुई थीं। इन्हीं कृपा से भगवान का आधा शरीर देवी का हो गया था, जिससे वह अर्धनारीश्वर कहलाए। देवी के भक्त इस संसार में निर्लिप्त रहते हुए सुख से जीते हैं और अंत में मुक्ति को प्राप्त करते हैं। जो भगवती के उपासक होते हैं, जो भगवती की पूजा करते हैं, जो भगवती का ध्यान करते हैं, जो भगवती की किसी भी प्रकार पूजा करते हैं, उनके लिए इस संसार में कुछ भी पाना दुष्कर नहीं होता। उनके लिए सब कुछ सहज हो जाता है। देवी शक्तिदायिनी है, अपने भक्तों में शक्ति भर देती है ताकि वह इस संसार में दुर्लभ कार्य भी कर सके। तो दोस्तों, ये है देवी सिद्धिदात्री का स्वरूप। ये कमल पर बैठी हुई हैं, इनके हाथों में शंख चक्र और गदा पद्म है। ये वैष्णवी शक्ति का स्वरूप प्रतीत होती हैं। इनकी सभी पूजा करते हैं। सिद्ध, ब्राह्मण, राक्षस, यक्ष, नाग, गंधर्व सभी इनकी स्तुति पूजा करते हैं और देवी शीघ्र प्रसन्न हो जाती हैं। माता कभी कुमाता नहीं होती, पुत्र कुपुत्र हो सकता है परंतु माता कभी कुमाता नहीं होती। इस बात का ध्यान देते हुए, इस बात को अपने मन में रखते हुए आपको देवी उपासना करनी चाहिए। भगवती आप सब पे अवश्य प्रसन्न होंगी। जय माता दी।